आर्ता देवान नमस्यन्ति तपः कुर्वन्ति रोगिणः, निर्धनाना दानम इच्छन्ति वृद्धा नारी पतिव्रता। यानी कि संकट में लोग भगवान की प्रार्थना करते हैं, रोगी व्यक्ति तप करने की इच्छा करता है, निर्धन को दान करने की इच्छा होती है। लोग केवल परिस्थिति के कारण अच्छे गुण धारण करने का नाटक करते हैं। बिल्कुल उसी विद्यार्थी की तरह जो अपनी गलतियों को रोज़ दोहराता है और सफल न होने पर नई योजनाएँ बनाता है, लेकिन कुछ समय के बाद वह अपने पुराने ढर्रे पर लौट आता है और पुनः असफल होता रहता है। सोशल मीडिया पर अगर आप सक्रिय हैं और Twitter पर भी आप सक्रिय हैं तो आप Twitter पर हमें फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आप स्टडी विद ज्ञान लिखकर हमें Twitter पर फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप इंटरमीडिएट 2020 परीक्षा में अपीयरिंग या उत्तीर्ण हैं, बीएलएड करना चाहते हैं तो लखनऊ विश्वविद्यालय के द्वारा इस समय लखनऊ विश्वविद्यालय की website पर 13 जून तक बीएलएड कोर्स के लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। पूरी जानकारी आपको L K O U N I V dot A C dot in website पर प्रोवाइड कर दी गई है। दोस्तों, शुरू करते हैं आज की मॉर्निंग न्यूज। और जैसा कि आप जानते हैं आज है 30 मई, तो यहाँ पर जो खबर है वो ये है कि प्रदेश के एक उच्च स्तरीय अधिकारी और सामाजिक कार्यकर्ता की ओर से बेसिक शिक्षा परिषद की सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में धांधली का आरोप लगाकर एफआईआर दर्ज करने की मांग संबंधी खबर सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद शुक्रवार को दिन भर हड़कंप मचा रहा। वायरल खबर में शिक्षक भर्ती परीक्षा में धांधली व्याप्त होने का आरोप लगाते हुए यह भी दावा किया गया है कि सामाजिक कार्यकर्ता के पास इससे जुड़े तमाम सबूत भी हैं और उन्होंने थाने में रिपोर्ट दर्ज करने के लिए तहरीर भी दी है। हालांकि इस मामले में कर्नलगंज इंस्पेक्टर अरुण कुमार त्यागी किसी तरह की तहरीर मिलने की बात से इनकार कर रहे हैं। तो ये है अमर उजाला में छपी हुई एक खबर। पीसीएस प्री को लेकर अभी भी ये हालात बिल्कुल स्पष्ट नहीं है। ये परीक्षा 21 जून को होनी है, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन अभी भी चल रहे हैं, लेकिन ये स्पष्ट नहीं किया गया है अभी आयोग के द्वारा कि 21 जून को ये परीक्षा होगी या फिर नहीं होगी। हालांकि आयोग के लिए सबसे बड़ी चुनौती हो गई है अब परीक्षा केंद्रों का निर्धारण। प्रदेश के तमाम जिले रेड जोन में हैं, जहां परीक्षा केंद्र नहीं बनाए जा सकते हैं, जबकि आयोग को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए इस बार और अधिक परीक्षा केंद्रों की भी आवश्यकता पड़ेगी। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप जानते हैं कि जो परीक्षा पीसीएस 2019 की प्रारंभिक परीक्षा थी तो वो 19 जिलों में कुल ग्यारह सौ छियासठ केंद्रों में कराई गई थी और इस परीक्षा के लिए साढ़े चार साढ़े पाँच लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे। पीसीएस 2020 के लिए अब तक कुल 4 लाख आवेदन आ चुके हैं और अभी परीक्षा की डेट 21 जून ही बताई जा रही है। हालांकि इस समय आगरा, कानपुर नगर, लखनऊ, मेरठ, आजमगढ़ जैसे ज़िले भी हैं जहाँ पर इस समय महामारी फैली हुई है। तो यहाँ पर केंद्र बनाना खतरे से खाली नहीं होगा। तो इसके लिए अब कोशिश की जा रही है कि सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा जाए और जो परीक्षा केंद्र हैं उनको ऐसी जगहों पर बनाया जाए जहाँ पर खतरा कम हो। तो यहाँ पर जो विश्वस्त सूत्र हैं आयोग के, उनको ये कहना है कि उनका कि 31 मई के बाद की परिस्थितियों पर भी ही परीक्षा जो है वो निर्भर करेगी, यानी कि अभी भी स्पष्ट नहीं है कि ये परीक्षा अपने नियत समय पर होगी या फिर ये परीक्षा आगे बढ़ेगी। फिलहाल अभी कोई भी नया डिक्लेरेशन इस पर नहीं आया है। और बड़ी संख्या में ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जिन्हें उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आवेदन में संशोधन का मौका नहीं दिया गया। तो ऐसे अभ्यर्थी जो है वो कह रहे हैं कि एक जून से वो परिषद पर अनशन करने की बात कह रहे कह रहे हैं। हालाँकि ये वो अभ्यर्थी हैं जिन्होंने उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती परीक्षा के समय भी अपनी जो है कुछ गलतियाँ कर दी हैं और अब अब उसको सुधारे जाने की बात कह रहे हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि अगर उनका डेटा मैच नहीं होता है उनके डॉक्यूमेंट से तो काउंसलिंग के समय उन्हें आउट कर दिया जाएगा। तो बड़ी संख्या में अभ्यर्थी जो वो हैं पीएनपी कार्यालय पहुँच रहे हैं प्रयागराज में। तो दोस्तों, कुल मिला के 31 मई को अब आपकी जो मेरिट होगी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में वो जारी होने वाली है। आवेदन की जो प्रक्रिया है वो पूरी कर ली गई है। कुल आवेदन आए हैं एक लाख छत्तीस हज़ार छः सौ इक्कीस आवेदन। नौ हज़ार चार सौ उनतालीस लोगों ने आवेदन नहीं किया है। काउंसलिंग की तैयारी लगभग लगभग हर जनपद में डाइट पर करवाई जा रही है, जिसमें तीन से लेकर छः जून के बीच जो है काउंसलिंग होगी और इसमें सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन करना अनिवार्य होगा। पहले चरण में कुल उनहत्तर हज़ार अभ्यर्थी शामिल होंगे और उसके बाद क्रमशः अन्य जो अभ्यर्थी होंगे जिनकी मेरिट लो होगी, उनको भी मौका दिया जाएगा। यानी कि पहले चरण में जो हाई मेरिट अभ्यर्थी हैं वो शामिल होंगे, उसके बाद जो सीटें बचेंगी तो उनको लो मेरिट अभ्यर्थियों को सेकेंड राउंड में बुलाया जाएगा। अब आने जाने के लिए भी जो गाइडलाइंस है वो लगभग लगभग जारी कर दी गई है और जैसा कि आप जानते हैं कि लॉकडाउन की वजह से यातायात की कमी होगी, तो यहाँ पर यह है कि जब अभ्यर्थी निकलेंगे काउंसलिंग के लिए, website पर इसके संबंधित सारी जानकारी जल्दी उपलब्ध होगी कि उन्हें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स और लेकर जाना होगा और पुलिस प्रशासन कुछ अभिलेख होंगे जिन्हें देखकर उन्हें जो है रोकेगा नहीं, यानी कि अभ्यर्थी आराम से अपनी काउंसलिंग के लिए आवागमन कर सकेंगे। बेसिक शिक्षा विभाग की अपर मुख्य सचिव रेणुका कुमार ने रेणुका कुमार ने आदेश जारी कर कहा है कि 31 मई के चयनित अभ्यर्थियों की सूची website पर आ जाएगी और लॉकडाउन के चलते अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के लिए यात्रा करनी पड़ेगी। इसमें भाग लेने के लिए अन्य प्रमाण पत्रों के अलावा उनके पास चार तरह के अन्य अभिलेख होंगे और इन अभिलेखों को देखकर ही उन्हें आने जाने की इजाज़त मिल जाएगी।
और साथ साथ आप ये भी याद रखिएगा कि अगर काउंसलिंग में आप पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं तो सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा का आवेदन पत्र यानी कि उनहत्तर हज़ार का जो आवेदन पत्र है वो भी आप रखिएगा अपने पास। सहायक अध्यापक चयन नियुक्ति के लिए भरा गया आवेदन पत्र यानी कि इस बार जो आपने आवेदन किया है उसका फाइनल प्रिंट आउट और जो आपने पहचान पत्र अंकित किया है वो पहचान पत्र भी आपके पास होना चाहिए। आवंटित जिले की सूची का पहला पेज जिस पर चयनित अभ्यर्थी का नाम अंकित होगा। तो ये सारे दस्तावेज आप ज़रूर इंक्लूड कीजिएगा और इसके बाद जो जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसकी जानकारी आपको गाइडलाइन से प्रोवाइड कर दी गई है। सारे मूल दस्तावेज आपको लेकर जाने हैं, साथ ही साथ दो सेट उनका बनवाना है फोटो कॉपी करके और उसको सेल्फ अटेस्ट करना है। और पूरे दस्तावेजों की जो लिस्ट है वो मैं आपको बता चुका हूँ। दोबारा से जाना चाहते हैं तो आप हमारी website studywithgyanprakash dot com पर विजिट कर सकते हैं। एल टी ग्रेड में जितने भी अभ्यर्थी अब तक सफल हुए हैं वो चाहते हैं कि उन्हें नियुक्ति पत्र जल्द से जल्द मिल जाए और इसके लिए अब वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री से भी गुहार लगा रहे हैं। ऐसे वो अभ्यर्थी हैं जिनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है और उन्हें नियुक्ति के लिए अब रिकमेंड किया जाना है। दोस्तों, अगर मोबाइल नंबर, जैसा कि आप जानते हैं मोबाइल नंबर्स की संख्या तेज़ी से बढ़ रही है और अब मोबाइल नंबर हो सकता है कि आने वाले समय में 11 नंबर का कर दिया जाए, क्योंकि जब 11 नंबर का मोबाइल नंबर होगा तो उसमें 1000 करोड़ लगभग मतलब विकल्प अवेलेबल हो जाएंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि वर्तमान समय में स्थिति जो बन रही है उसमें मोबाइल नंबर्स की संख्या भी बढ़ाई जानी अपेक्षित है। बहुत बड़ी संख्या में लोग अब मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं। तो ट्राई ने कहा है कि अब मोबाइल अंक, मोबाइल नंबर जो होंगे वो 11 अंक के किए जाएंगे। हालांकि ये एक सुझाव मात्र है। और फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तरमाला प्रकरण पर आज सुनवाई हो सकती है, सरकार के द्वारा काउंटर लगा दिया गया है। तो ये थी आज की कंप्लीट अपडेट। सोशल मीडिया पर अगर आप सक्रिय हैं तो आप हमें Facebook, इंस्टाग्राम, Twitter या फिर टेलीग्राम पर studywithgyanprakash लिखकर सर्च कर सकते हैं। और हमारा एंड्रॉयड ऐप भी प्ले स्टोर पर मौजूद है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, आप लोगों में से बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं कि उन्हें N C I, N C T का जो अप्रूवल लेटर है, एन सी टी का जो अप्रूवल लेटर है बी एड या बी टी सी या फिर डी एल एड कॉलेज के लिए, तो वो उन्हें website से जो प्रक्रिया मैंने आपको बताई थी तो उससे उन्हें प्राप्त नहीं हो पा रहा है। देखिए, कहीं कहीं पर कुछ त्रुटि अगर है website में तो उसको सुधारा नहीं जा सकता है। ऐसी स्थिति में आपको सीधे अपने विद्यालय से संपर्क करना चाहिए। यह हर वर्ष नहीं आता है, एक ही वर्ष आता है। और अगर आप अपने विद्यालय में संपर्क नहीं कर पा रहे हैं तो अपने किसी फ्रेंड से आप संपर्क करें। आपके फ्रेंड के पास भी अगर एक कॉपी है तो उसकी फ़ोटो कॉपी आप ले लीजिएगा, वही कॉपी काम करेगी, इसको अटेस्ट करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये थी फ्रेंड्स आज की कंप्लीट अपडेट, और जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी उसको लेकर हम आपके सामने आएंगे दोबारा से। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार, जय हिंद।